Blood donation. दोस्तों, आज विज्ञान बहुत सक्षम हो चुका है और अब तो लेबोरेटरी में तमाम तरह की दवाएँ, वैक्सीन और एंटीबायोटिक भी तैयार की जाती है, लेकिन ज़िंदा रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी खून को अभी तक नहीं बनाया जा सका है। ब्लड का कोई विकल्प नहीं है। खून की कमी को केवल ब्लड डोनेशन के द्वारा ही पूरा किया जा सकता है, इसीलिए रक्तदान को महादान कहा जाता है। विश्व रक्तदान दिवस रक्त की कमी को पूरा करने और अधिक से अधिक रक्तदाताओं को रक्तदान के लिए प्रोत्साहित करने हेतु पूरे विश्व में 14 जून को मनाया जाता है। भारत में भी इसके लिए विभिन्न स्तर पर संबद्ध विभागों द्वारा प्रचार प्रसार और जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इस अवसर पर अधिक से अधिक रक्तदान करने के लिए रक्तदाताओं को प्रेरित किया जाता है, जिससे विभिन्न रोगों जैसे HIV, hepatitis B, hepatitis C, syphilis, दुर्घटना के कारण होने वाली सर्जरी, कैंसर आदि के उपचार में खून की आवश्यकता को पूरा किया जा सकता। बिना किसी आर्थिक लाभ के रक्तदान करने के लिए आगे आने से कई मासूम लोगों की जान बच सकती है। रक्तदान के फायदे। एक वयस्क व्यक्ति के शरीर में औसतन 10 यूनिट रक्त होता है, जिसमें से व्यक्ति एक यूनिट ब्लड डोनेट कर सकता है, लेकिन जागरूकता की कमी की वजह से व्यक्ति ब्लड डोनेशन करने से डरता है या हिचकिचाता है। जरा सोचिए, हमारे देश को हर साल करीब 120 लाख यूनिट ब्लड की आवश्यकता होती है, लेकिन केवल 90 लाख यूनिट ब्लड ही उपलब्ध हो पाता है। ऐसे में देश 30 लाख यूनिट ब्लड की कमी से जूझता है, जबकि अड़तीस हजार से अधिक ब्लड यूनिट की हर रोज ज़रूरत होती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के आंकड़ों के अनुसार केवल दो प्रतिशत और अधिक रक्तदाताओं का ब्लड डोनेट के लिए आगे आना कई लोगों की जान बचा सकता है, लेकिन खून देने के फायदे के बारे में जानकारी न होने से व्यक्ति ब्लड डोनेट करना नहीं चाहता। साथ ही व्यक्ति के मन में ब्लड डोनेशन से जुड़े कई भ्रम भी होते हैं।
इस वजह से लोग रक्तदान नहीं करते। पर शायद आप यह नहीं जानते हैं कि आपके द्वारा जो ब्लड डोनेशन किया जाता है, वह किसी को जीवन दान देता ही है। साथ ही इससे आप भी स्वस्थ रहते हैं। रक्तदान के फायदे मरीज के साथ साथ रक्तदाता को भी होता है। एक वयस्क व्यक्ति के शरीर में पाँच से छः लीटर ब्लड होता है और अच्छी बात यह है कि अपने ब्लड की इस मात्रा से साल में कम से कम चार बार रक्तदान किया जा सकता है, बिना किसी शारीरिक नुकसान के। दूसरे शब्दों में कहें तो एक स्वस्थ शरीर के इंसान में लगभग 10 यूनिट रक्त होता है, जिसमें से वह एक यूनिट रक्त 350 मिली आराम से दान कर सकता है। एक नियमित रक्तदाता तीन महीने बाद फिर से अगला रक्तदान कर सकता है। रक्त चार प्रकार के तत्वों से निर्मित होता है, red blood cells, white blood cells, platelets और प्लाज्मा। जब कोई व्यक्ति ब्लड डोनेशन करता है तो दो से तीन दिनों के भीतर उसके शरीर में प्लाज्मा का दोबारा निर्माण हो जाता है, जबकि रेड ब्लड सेल्स को बनने में एक से दो महीने लग सकते हैं। इस तरह कोई भी व्यक्ति तीन महीने बाद दोबारा रक्तदान कर सकता है। आज मैं आपसे ब्लड डोनेशन के लाभ व इससे जुड़ी कुछ गलत धारणाओं के बारे में जानकारी शेयर करने जा रही हूँ, जिससे आप किसी को रक्तदान दे सके। अगर आपकी वजह से किसी को जीवन दान मिलता है तो इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है। इसलिए रक्तदान के फायदे को जानना बहुत ही ज़रूरी है। रक्तदाताओं के लिए रक्तदान के फायदे। रक्तदाताओं को रक्तदान के फायदे, खून देने के फायदे निम्न होते हैं। खून देने से हार्ट अटैक का जोखिम कम होता है। आमतौर पर जब व्यक्ति के लीवर या किडनी में आयरन संचित होने लगता है तो उससे हार्ट अटैक की आशंका बढ़ जाती है। दरअसल आयरन खून को गाढ़ा बना देता है, जिससे हृदय रोग होने का जोखिम बढ़ता है। रक्तदान करने से शरीर में आयरन का संतुलन बना रहता है और हृदय रोग का खतरा कम होता है। डिमेंशिया या अल्जाइमर जैसी बीमारियों के होने की आशंका को कम करता है। उम्र बढ़ने के साथ साथ व्यक्ति में आयरन की अधिकता के कारण डिमेंशिया या अल्जाइमर जैसी बीमारियों के होने की आशंका भी बढ़ जाती है। नियमित तौर पर रक्तदान करने से आयरन नियंत्रित रहता है, जो कि वृद्धावस्था में होने वाली बीमारी डिमेंशिया या अल्जाइमर से आपकी सुरक्षा करता है। स्ट्रोक का खतरा कम। रक्तदान से स्ट्रोक का खतरा भी 33 प्रतिशत तक कम हो जाता है। कैंसर का जोखिम कम करता है। शरीर में आयरन के अनियंत्रित रहने से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। व्यक्ति के शरीर से आयरन निकलने की प्रक्रिया बहुत धीमी होती है। ऐसे में रक्तदान करने से इसका सही संतुलन बना रहता है। रक्तदान से पुरानी आरबीसी से निकल जाती है, दोबारा खून तेजी से बनता है। नियमित रक्तदान से व्यक्ति में बीमारी से लड़ने की ताकत बढ़ती है। ये लोग रक्तदान कर सकते हैं। 50 किलो से अधिक वजन के लोग रक्तदान कर सकते हैं। रक्त में 12.5 ग्राम या इससे अधिक हीमोग्लोबिन का स्तर हो। 18 से पैंसठ साल का कोई भी व्यक्ति रक्तदान कर सकता है। रक्तदान से जुड़े कुछ गलत धारणाएं। रक्तदान के फायदे की वजह से रक्तदान महादान कहा जाता है, लेकिन लोग खून देने के तमाम भ्रम के चलते हिचकते हैं, जैसे रक्तदान से सेहत को नुकसान। रक्तदान से सेहत को किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं होता। रक्तदान के दौरान केवल 350 ml खून ही लिया जाता है, जिसकी पूर्ति दो तीन दिन में हो जाती है। शाकाहारी व्यक्ति रक्तदान नहीं कर सकता। तमाम लोगों को यह भ्रम होता है कि शाकाहारी व्यक्ति के शरीर में आयरन नहीं बनता। यह सच नहीं है। शाकाहारी व्यक्ति भी रक्तदान कर सकता है। खून देते समय तकलीफ होती है। रक्तदान पूरी तरह से सुरक्षित प्रक्रिया है। इसमें सुई की हल्की चुभन के अलावा कोई दर्द नहीं होता है। यह एक साधारण कष्ट रहित प्रक्रिया है। खून देने में बहुत समय लगता है। रक्तदान में मात्र पाँच से दस मिनट ही लगता है। खून देने से संक्रमण हो सकता है, यह सच नहीं है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि यह पूरी तरह से सुरक्षित प्रक्रिया है और सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर खून लेने के मानक तरीके अपनाए जाते हैं। रक्तदान से पहले होने वाले टेस्ट। रक्तदान से पहले रक्तदाता की हेल्थ स्क्रीनिंग की जाती है। इसमें पांच प्रमुख टेस्ट होते हैं: hepatitis B, hepatitis C, syphilis, HIV, malaria. उपरोक्त के अतिरिक्त एचबी लेवल टेस्ट और ब्लड प्रेशर की भी जांच की जाती है। रक्तदान के बाद क्या खाएं? रक्तदाताओं को अपने आहार में आयरन, विटामिन बी व सी युक्त आहार लेना चाहिए। इसके लिए पालक, संतरे का जूस, फलियां व डेयरी उत्पाद को अपने नियमित आहार में लें। रक्तदान करने से दो तीन घंटे पूर्व पर्याप्त मात्रा में पानी जरूर पिएं व भरपेट भोजन करें। इससे खून में शुगर की मात्रा स्थिर होती है। जय हिंद।